Hello friends, welcome to Knowledge Mall. आज की वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं बिहार दारोगा एसआई के लिए 40 क्वेश्चंस का सेट, जिसमें GK GS and current affairs के क्वेश्चन मिक्स होते हैं। तो चलिए लगाते हैं टेस्ट। इसमें पहला क्वेश्चन दिया गया है कि विंग कमांडर अभिनंदन वर्धमान को निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार से सम्मानित किया गया? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ए एवं बी दोनों सम्मान से। वीर चक्र और भगवान महावीर अहिंसा पुरस्कार, ये दोनों ही पुरस्कार से इन्हें सम्मानित किया गया है। और यह पुरस्कार जो है भगवान महावीर अहिंसा पुरस्कार, यह पुरस्कार अखिल भारतीय दिगंबर जैन महासमिति द्वारा स्थापित किया गया है, जिसमें कि 2.51 लाख रुपए, एक स्मृति चिन्ह और एक प्रशस्ति पत्र जो है प्रदान किया जाता है। क्वेश्चन है अगला कि हाल ही में किस देश की महिलाओं ने 40 साल बाद पहली बार स्टेडियम में फुटबॉल मैच एक साथ देखी? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, ईरान में। ईरान में पहले जो है जितने भी खेल होते थे उन्हें स्टेडियम में जाकर महिलाओं को देखने का आ, देखने की अनुमति नहीं थी, लेकिन अब यह अनुमति दे दी गई है। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि किस देश में फीफा विश्व कप, सॉरी यहाँ पे फीफा होगा, फीफा विश्व कप 2022 का आयोजन किया जा रहा है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, कतर में। फीफा विश्व कप 2022 का आयोजन कतर में। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि पुराणों की संख्या कितनी है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, 18। पुराणों की संख्या 18 और अगर वेद की संख्या पूछा जाए तो वेद वेदों की संख्या हो जाएगा 4। अगला है क्वेश्चन कि अठारह के विद्रोह के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? तो वीडियो को आप पहले पॉज कर लीजिए, उसके बाद सारे कथन को एक एक करके अच्छे से पढ़ लीजिए, फिर आप इसका आंसर दीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। सी में क्या दिया गया है कि इस विद्रोह के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री लॉर्ड कैनिंग तथा ब्रिटेन की महारानी विक्टोरिया थी। तो ये कथन गलत है, क्योंकि इस विद्रोह के समय जो है इंग्लैंड का प्रधानमंत्री जो था वो पामस्टन थे और भारत के गवर्नर जनरल थे वो लॉर्ड कैनिंग थे। तो आप इसे अच्छे से आ, याद रख लीजिए। और ब्रिटेन की जो महारानी थी, ये सही है कि ब्रिटेन की महारानी उस समय विक्टोरिया थी। आगे देख लेते हैं इस तीनों ऑप्शन को कि इस विद्रोह में जो है कुंवर सिंह बिहार से, बहादुर शाह जफर दिल्ली और तथा नाना साहब जो है कानपुर से नेतृत्व कर रहे थे। तो ये कथन सही है हमारा।
अगला कथन है कि इस विद्रोह में एनफील्ड राइफल का प्रयोग शुरू करवाया गया था, जिसमें कि कारतूस को दांत से खींचना पड़ता था, तो ये भी सही है, इसके कारण ही ये विद्रोह हुआ था। नेक्स्ट है इसमें कि इस विद्रोह का प्रारंभ जो है मेरठ शहर में 10 मई अठारह सौ सत्तावन को शुरू हो गया था। अगला है क्वेश्चन कि भारत के राष्ट्रपति के चुनाव के निर्वाचक मंडल में शामिल हैं कौन-कौन? तो फिर से आप पाउज करके सारे ऑप्शन को अच्छे से पढ़ लीजिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। कहता है यहाँ की कि निर्वाचक मंडल में जो है भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में कौन-कौन शामिल होते हैं, तो यहाँ पे दिया गया है कि भारत की संसद तथा राज्यों की विधानसभाओं और दिल्ली तथा पुदुचेरी के संघ शासित प्रदेशों के केवल निर्वाचित सदस्य। तो ये याद रखिए कि अनुच्छेद चौवन के अनुसार, अनुच्छेद चौवन के अनुसार जो है राष्ट्रपति के निर्वाचन में संसद के दोनों सदन के निर्वाचित सदस्य, राज्यों के जितने भी राज्य हैं सारे राज्यों के विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य और दिल्ली एवं पुदुचेरी के निर्वाचित सदस्य, ये सभी जो है इसके चुनाव में शामिल होते हैं। अगला है क्वेश्चन कि एस्बेस्टस का प्रमुख प्रयोग जो है उपयोग निम्न में से किसमें किया जाता है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, एस्बेस्टस का प्रमुख उपयोग जो है अग्निरोधक वस्तुएं बनाने में किया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि दिल्ली का सुल्तान जो भारत में नहरों के सबसे बड़े जाल का निर्माण करने के लिए प्रसिद्ध है वह कौन था? आंसर हो जाएगा इसका option number D, Firoz Shah Tughlaq. Next है क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के किस नेता का नाम धोंडू पंत था? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, नाना साहेब का। नाना साहेब का नाम जो है धोंडू पंत था। अगला है क्वेश्चन कि राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा को भंग कर सकता है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद पचासी। अनुच्छेद पचासी के अंतर्गत जो है राष्ट्रपति लोकसभा को भंग कर सकता है। अगला है क्वेश्चन कि डी बियर्स कंपनी का संबंध किसके व्यवसाय से है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, हीरे के व्यापार से। क्वेश्चन है कि राजा बिंबिसार के दरबार में उस प्रसिद्ध चिकित्सक का क्या नाम है जो भगवान बुद्ध के निजी चिकित्सक थे?
आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, जीवक। ये भगवान बुद्ध के निजी चिकित्सक थे। क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महात्मा गांधी के 150वीं जयंती पर देश को कब तक सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्त करने का प्रयास लिया है या प्रयास रखा है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, 2022 तक। क्वेश्चन है अगला कि राज्य चुनाव आयुक्त को कौन नियुक्त करता है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, संबंधित राज्य के राज्यपाल के द्वारा ही राज्य चुनाव आयुक्त को नियुक्त किया जाता है। क्वेश्चन है नेक्स्ट कि भारत के संविधान के कौन से अनुच्छेद में एक मंत्री परिषद का प्रावधान है जो कि राष्ट्रपति को उसके कार्यों के निर्वहन में सहायता प्रदान करेगा? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद चौहत्तर। अनुच्छेद चौहत्तर में यह प्रावधान किया गया है कि राष्ट्रपति को सहायता एवं परामर्श देने के लिए मंत्री परिषद होगा, जिसका कि प्रमुख जो है प्रधानमंत्री होगा। क्वेश्चन है नेक्स्ट कि प्रो कबड्डी लीग सेवन का खिताब निम्नलिखित में से किस टीम ने जीता? आंसर हो जाएगा इसका option number C, Bengal Warriors. Bengal Warriors ने दिल्ली दबंग को हराकर यह जो है खिताब जीता। क्वेश्चन है नेक्स्ट कि दांदेली वन्य जीव अभ्यारण्य भारत के किस राज्य में स्थित है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, कर्नाटक में। दांदेली वन्य जीव अभ्यारण्य कर्नाटक में स्थित है। क्वेश्चन है टेफ्लॉन, टेफ्लॉन का सामान्य नाम क्या है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिलीन। ये जो है टेफ्लॉन का सामान्य नाम है। नेक्स्ट है कल्पोंग जल विद्युत परियोजना कहाँ अवस्थित है? आंसर हो जाएगा इसका option number B, Andaman Nicobar द्वीप समूह में। कल्पोंग जल विद्युत परियोजना अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। क्वेश्चन है कि रक्त कैंसर यानी ल्यूकेमिया की रोकथाम में प्रयोग किए जाने वाला रेडियो समस्थानिक कौन सा है?
आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, फास्फोरस 32। अब इन सब के बारे में भी जान लेते हैं। आयोडीन 131 का जो प्रयोग किया जाता है ये थायराइड ग्रंथि का विकार ज्ञात करने हेतु किया जाता है। सोडियम 24 का प्रयोग परिसंचरण तंत्र में रक्त के थक्के का पता लगाने में किया जाता है और कोबाल्ट 60 का प्रयोग कैंसर के उपचार में किया जाता है। बट यहाँ आपका ध्यान रहे, यहाँ पूछा गया है ब्लड कैंसर, तो ब्लड कैंसर हो जाएगा फास्फोरस 32। क्वेश्चन है अगला कि संविधान की 11वीं अनुसूची संबंधित है किससे? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, पंचायती राज से। संविधान की 11वीं अनुसूची जो है पंचायती राज से संबंधित है। क्वेश्चन है अगला कि विश्व क्षय रोग दिवस मनाया जाता है कब? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, 24 मार्च को। विश्व क्षय रोग दिवस 24 मार्च को मनाया जाता है। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस स्रोत में प्राचीन भारत के 16 महाजनपदों का उल्लेख किया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अंगुत्तर निकाय। अंगुत्तर निकाय में जो है प्राचीन भारत के 16 महाजनपदों का उल्लेख है। क्वेश्चन है अगला कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद 25 किससे संबंधित है? तो इसमें भी वीडियो को पॉज करके आप सारे ऑप्शन को अच्छे से पढ़ लीजिए, फिर आप इसका आंसर दीजिए। आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद 25 जो है ये अंतःकरण की स्वतंत्रता तथा किसी भी धर्म के पालन, अभ्यास और प्रचार की स्वतंत्रता से संबंधित है। नेक्स्ट है, नीदरलैंड की राजधानी कौन सी है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, एम्स्टर्डम। नीदरलैंड की राजधानी जो है एम्स्टर्डम होगी। ओस्लो कहाँ की राजधानी है? तो नॉर्वे की राजधानी ओस्लो है। इटली की राजधानी रोम है और रूस की राजधानी मॉस्को। क्वेश्चन है, ब्राइट्स रोग शरीर के किस भाग को प्रभावित करता है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, गुर्दा। ब्राइट्स रोग जो है शरीर के गुर्दा वाले भाग को ये प्रभावित करता है, जैसे कि इंग्लिश में किडनी के नाम से जानते हैं हम लोग। नेक्स्ट है, स्मॉग किसका संयोजन है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, धुआं और कोहरा। धुआं और कोहरा का ही संयोजन स्मॉग है। क्वेश्चन है, लोकसभा की कार्यवाही के संचालन के लिए आवश्यक गणपूर्ति क्या है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, कुल सदस्य का एक बटे दस भाग।
क्वेश्चन है कि दक्षिण अमेरिका के संदर्भ में फजेंडा किसे कहते हैं? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, ब्राजील में कहवा के बागानों को जो है फजेंडा के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन है माउंट ब्लॉक निम्नलिखित में से किस पर्वत की चोटी है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आल्प्स पर्वत। आल्प्स पर्वत की जो है चोटी है माउंट ब्लॉक। आल्प्स पर्वत जो है या फिर इसे एल्प्स भी कहते हैं, ये यूरोप की सबसे बड़ी पर्वतमाला है और इसी की जो है सबसे ऊंची चोटी जो है वो है माउंट ब्लॉक। क्वेश्चन है त्रिनेत्र ऐप संबंधित है किससे? आंसर हो जाएगा इसका option number D, Trinetra app जो है ये अपराधियों की जांच एवं पहचान से संबंधित है, जो कि उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा ये ऐप लॉन्च किया गया है। क्वेश्चन है कि समताप मंडल से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन जो है सत्य है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, सभी। कहता है क्षोभ मंडल के ऊपर का भाग समताप मंडल कहलाता है, तो ये कथन सत्य है। यह परत बादलों एवं मौसमी संबंधी घटनाओं से लगभग मुक्त होती है, मीन्स कि इसमें जो है आ, मौसमी घटनाएं संबंधित क्रियाएं नहीं होती है। फिर है कि ओजोन गैस की परत जो है समताप मंडल में ही स्थित होती है, तो ये कथन भी हमारा सही है, यानी तीनों के तीनों कथन इसमें सही है, क्योंकि इसमें जो है बादल एवं मौसम संबंधी जितनी भी घटनाएं होती है वो सारी घटनाएं क्षोभ मंडल में होती है। क्वेश्चन है कि जून 2019 में जारी रीडर्स पोल के अनुसार दुनिया का सबसे ताकतवर नेता किसे चुना गया? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, नरेंद्र मोदी को। क्वेश्चन है अगला कि हड़प्पा सभ्यता में गढ़ जगह किसके लिए जानी जाती थी? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, कि वहां पे यानी कि गढ़ जो जगह था वहां पे उच्चतर वर्ग के लोग बसते थे। क्वेश्चन है कि शेर शाह के बचपन का नाम क्या था? आंसर हो जाएगा इसका option number A, Farid Khan. और मोहम्मद बिन तुगलक को एक और अन्य नाम से जाना जाता था तो जूना खां के नाम से। और खुर्रम किसके बचपन का नाम था तो वो शाहजहां के बचपन का नाम था। और नरेंद्र दत्तो है जो है ये स्वामी विवेकानंद के बचपन का नाम था। क्वेश्चन है अगला कि अद्वैत दर्शन के संस्थापक निम्नलिखित में से कौन है?
आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, शंकराचार्य। अद्वैत दर्शन के संस्थापक शंकराचार्य। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए। यहाँ पे दिया गया है कि बिहार का सबसे साक्षर जिला पटना, तो ये कथन गलत है यहाँ पे, क्योंकि बिहार का सबसे साक्षर जिला जो है ये रोहतास है, इसका परसेंटेज लगभग 73% है। बिहार का सबसे निरक्षर जिला पूछा जाए तो सबसे निरक्षर जिला ये हो जाएगा पूर्णिया, और बिहार का सबसे गर्म जिला गया, और अगर ठंडा जिला भी पूछे तो भी इसका आंसर गया ही होगा। नेक्स्ट है कि बिहार का सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? तो ये है गोपालगंज। क्वेश्चन है अगला कि बिहार का सबसे पुराना उद्योग निम्न में से कौन सा है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, चीनी उद्योग। बिहार का सबसे पुराना उद्योग चीनी उद्योग। क्वेश्चन है कि वह पुरुष खिलाड़ी जिसे कि FIFA best player of the year 2019 का खिताब दिया गया। आंसर हो जाएगा इसका option number C, Lionel Messi. Question है कि नुबियन मरुस्थल कहाँ स्थित है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, सूडान में। नुबियन मरुस्थल कहाँ स्थित है? तो वो सूडान में अवस्थित है। आई होप कि आपका 40 क्वेश्चंस का सेट जो है काफ़ी अच्छा रहा होगा। तो और हाँ, इसकी जो पीडीएफ है ये पीडीएफ आपको हमारे वेबसाइट पे मिल जाएगी आपको, और वेबसाइट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दी जाएगी। तो चलिए देखते हैं अब आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आप सबों को कमेंट बॉक्स में देना है। क्वेश्चन है आज का कि वर्ष 2017-18 में बिहार की विकास दर कितनी थी? 11.3, 7.5, 18.5 या फिर 5.5। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो अगर वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।